प्रदेश सरकार के द्वारा लगातार विकास की बातें की जाती है, मगर धरातल में इसका असर देखने को नहीं मिल रहा। यही कारण है कि प्रदेश के कई ग्रामीण क्षेत्र अभी भी बुनियादी सुविधाओं की बाट जो रहे हैं। सरगुजा जिले के उदयपुर के ग्राम पंचायत भकुरमा का हाल भी बेहाल नजर आ रहा है। ग्राम पंचायत के लोग बुनियादी सुविधाओं के लिए अब भी जूझ रहे हैं, जिसको लेकर आज आजाद सेवा संघ के बैनर तले पंचायत के निवासियों के द्वारा बुनियादी सुविधाओं की मांग कर कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा है। ज्ञापन सौंपने आए उदयपुर ग्राम पंचायत भकुरमा के लोगों ने बताया कि ग्राम में निवासरत लोगों को पीने की पानी की काफी दिक्कत है। ग्राम में स्थित एक नाला है जिसमें ग्राम के लोग नहाते और कपड़ा भी धोते हैं तथा उसी नाले की पानी को पीने के लिए भी उपयोग में लाते हैं, जिसे कई प्रकार की बीमारियों के फैलने का खतरा भी बना होता है। साथ ही गांव में आवागमन के लिए सड़क भी नहीं है, जिससे मरीजों को व लोगों को आवागमन में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। अपनी समस्याओं का निराकरण कराने ग्रामवासियों के द्वारा कई बार जनप्रतिनिधियों व प्रशासनिक अधिकारियों को अवगत भी कराया गया, बावजूद इसके अब तक ग्राम की समस्या का निराकरण नहीं हो पाया है। जिसके बाद आज उदयपुर ग्राम पंचायत के भकुरमा के स्थानीय निवासियों के द्वारा आजाद सेवा संघ के बैनर तले कलेक्टर के नाम ज्ञापन सौंपकर ग्राम पंचायत की समस्याओं का निराकरण की मांग की गई।
पानी की समस्या है, रोड की समस्या है।
कैसे करता पानी ला?
नली के पानी पीते हैं।
तो उमे नदी के पानी पीता?
नाली के।
नाला?
हाँ।
तो का का करते हो? कपड़ा भी धोता का उमे?
कपड़ा भी धोते हैं।
कपड़ा भी धोथन और नहाथन भी और पानी भी वही ले पीथन।
तो बीमारी नहीं होल?
तब का करिए तो होही तो
पानी पर कोई ला बोले नहीं तुमन?
होत नहीं।
हाँ?
बोले थे लेकिन बनबे नहीं बनाबे नहीं करते।
गांव में कितना परिवार होही पूरा? कै लोग होही?
दो सौ बीस है।
हम लोग के पारा में रोड के समस्या है, पीने का पानी भी समस्या है और नाला के पानी पीते हैं।
हम्म। अभी स्थिति ऐसी गर्मी में कैसी स्थिति होती है वहाँ?
गर्मी में तो दिक्कत देता है, पथर्रा उथर्रा गिर जाता है, फिर कीचड़ वाला पानी पीते हैं वही नाला का।
गांव में
जाते हैं, देखते भी हैं, फिर बनवाएंगे बोलते हैं, फिर भी तो ध्यान नहीं देते हैं।
क्या चाहते हैं आप लोग?
इसलिए हम लोग विज्ञापन सौंपने आए हैं यहाँ।
क्या चाहते हैं आप लोग इसमें?
जल्द से जल्द पानी का निराकरण चाहते हैं।
जिस प्रकार से आज़ाद सेवा संघ ग्रामीण इलाकों के समस्याओं को उठा रहा है, आज इसी को देखते हुए आज, आज हम क- जिला कलेक्टर के पास आए थे। उदयपुर ग्राम भकुरमा झुझंडी गांव के लोगों को वहाँ पानी की बहुत बड़ी किल्लत है। वहाँ के लोग पानी के लिए जो वहाँ के नाले होते हैं उसी नाले के पानी को पीते भी हैं और उसी के नाले नाले के से कपड़े भी धोते हैं और नहाते भी हैं। वहाँ आज तक रोड का निर्माण नहीं हुआ है। रोड के निर्माण ना होने के कारण वहाँ के लोगों को जब कहीं जिला अस्पताल जाना हो या कहीं भी जाना हो, उन लोग को जा नहीं पाते हैं। वहाँ ऐसा स्थिति बन जाती है कि वहीं मौत होने का डर बन जाता है। उन सभी मांगों को लेकर आज हम आए हैं और ज्ञापन सौंपा है, जिसको आश्वासन मिला है कि जल्द से जल्द इस पर कार्रवाई किया जाएगा।
किसको सौंपा गया ज्ञापन?
हम जिला कलेक्टर को सौंपने आए थे, पर जिला कलेक्टर थे नहीं, तो अधीक्षक साहब को हमने ज्ञापन सौंपा है।